अपने पास है आज victus laptop एंड इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे एंड देखेंगे कि ये लैपटॉप अपनी प्राइस को जस्टिफाई करता है या नहीं। बाय the way इस लैपटॉप का मॉडल नंबर है H P sixteen E zero one six two A X। ये लैपटॉप आपको फिफ्टी थाउजेंड के बजट से लेके फिफ्टी फाइव थाउजेंड के बजट में मिल जाएगा एंड ये एक गेमिंग लैपटॉप है और एच पी के victus सीरीज से आता है। वैसे ये बॉक्स बहुत ज्यादा भारी है, तो चलिए इस बॉक्स को जल्दी से ओपन कर लेते हैं। ये आपको कार्डबोर्ड ट्रे में लैपटॉप मिल जाएगा। ये चार्जर की पावर कॉर्ड है।
ये आपको दो सौ वाट की ईंट मिल जाएगी।
अच्छा खासा वेट है इसका और बॉक्स में कुछ भी नहीं मिलेगा आपको। ये है अपना लैपटॉप, देखने में काफी प्रीमियम है। टॉप कवर के सेंटर में आपको victus की ब्रांडिंग मिल जाती है। हिंज के ऊपर भी आपको victus की ब्रांडिंग मिल जाएगी, डिजाइंड बाय एचपी। यहाँ पर भी आप victus की ब्रांडिंग देख सकते हो। एंड गाइज यहाँ पर पाम रेस्ट पर भी आपको victus की ब्रांडिंग मिल जाती है। तो भाई लैपटॉप के हर कोने में आपको victus की ब्रांडिंग मिल जाएगी। एंड भाई ये लैपटॉप बहुत भारी है, एक हाथ से संभाला नहीं जा रहा। सबसे पहले इस लैपटॉप के स्पेक्स एंड अपग्रेड्स की बात कर लेते हैं। इसमें आपको ए एम डी का Ryzen five fifty six hundred H C P U मिल जाता है और ये छह कोर बारह थ्रेड के साथ में आता है। इसकी परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छी रहेगी और ये इंटेल के आई फाइव बारह चार सौ पचास एच को भी बीट करता है। इसमें आपको सिक्सटीन एम बी की लेवल थ्री कैश मेमोरी मिल जाती है। तो ओवरऑल ये सी पी यू आपको परफॉर्मेंस के मामले में डिसअपॉइंट नहीं करेगा। एट जी बी की डी डी आर फोर बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज की रैम मिल जाती है, जिसको आप थर्टी टू जी बी तक मैक्सिमम अपग्रेड कर सकते हो। इस लैपटॉप में आपको फाइव ट्वेल्व जी बी की M dot two N V M E S S D मिल जाती है एंड इसकी रीड राइट स्पीड ठीक ठाक है और ये सैमसंग ब्रांड की एस एस डी रहेगी। इसमें आपको एक एम डॉट टू स्लॉट खाली मिल जाएगा। तो फ्यूचर में अगर आप इस लैपटॉप की स्टोरेज को अपग्रेड करना चाहते हो तो आप डेफिनेटली कर पाओगे। इसी के साथ में इस लैपटॉप में आपको A M D Radeon R X fifty five hundred M G P U मिल जाता है और ये डेडिकेटेड जी पी यू रहेगा। इसमें आपको फोर जी बी की G D D R six type की वी रैम मिल जाती है। इसकी परफॉर्मेंस बहुत ही औसम रहेगी। मैंने इस वीडियो में बेंचमार्क्स और गेम प्ले भी इंक्लूड किया है, वो वाला पार्ट आप जरूर से देखना, वहां से आप जज कर पाओगे कि इस लैपटॉप की परफॉर्मेंस कैसी है। और इस लैपटॉप में आपको इंटीग्रेटेड जी पी यू भी मिल जाता है। कनेक्टिविटी की बात करें तो इस लैपटॉप में आपको वाईफाई सिक्स और ब्लूटूथ फाइव पॉइंट टू का सपोर्ट मिल जाता है। तो आप समझ रहे हो यहाँ पर आपको लेटेस्ट कनेक्टिविटी के ऑप्शन मिलने वाले हैं। और इस लैपटॉप में आप वायरलेसली हाई स्पीड डेटा भी कंज्यूम कर सकते हो। और यहाँ पर आपको R J forty five LAN port भी मिल जाता है। और मेरे इंटरनेट प्लान की स्पीड फोर्टी एम बी पी एस है और ये वायरलेसली पूरी की पूरी forty M B P S speed को कंज्यूम कर रहा था। तो कनेक्टिविटी में भी यहाँ पर आपको सीमलेस एक्सपीरियंस मिलेगा। और ये वाला पार्ट जयपुर वालों के लिए है। अगर आप जयपुर से बिलोंग करते हो
और आपको अपने लिए एक बेस्ट लैपटॉप बाय करना है या पीसी बाय करना है तो आप आज ही जयपुर कंप्यूटर मार्केट विजिट कर सकते हो। ये डब्ल्यू टी पी के पास गौरव टावर में सिचुएटेड है। यहाँ पर आपको सभी ब्रांड्स के लैपटॉप और पीसी बेस्ट प्राइस पे मिल जाएंगे और वो भी बेटर कस्टमर सपोर्ट के साथ में। तो देर किस बात की, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इनके कॉन्टैक्ट नंबर है और एड्रेस भी मेंशन किया है, आप जाकर जरूर से चेकआउट करना।
और हमारा रेफरेंस दोगे तो मैं भी आपको डिस्काउंट मिल सकता है। अब बिल्ड एंड डिजाइन की बात करें तो ये लैपटॉप काफी सॉलिड है एंड हैवी भी है। इस लैपटॉप का weight two point four six K G का रहेगा, तो आप इस लैपटॉप को इजीली कैरी नहीं कर सकते हो। अगर आप इस लैपटॉप को अपने ऑफिस या कॉलेज वगैरह ले जाना चाहते हो तो भाई आप इसको अवॉइड करना, क्योंकि ये एक हैवी लैपटॉप है। और अगर आपको परफॉर्मेंस के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करना है, वेट आपके लिए कुछ मायने नहीं रखता, तो भाई आप इसकी तरफ जा सकते हो। ये लैपटॉप आपको माइका सिल्वर कलर ऑप्शन में मिल जाता है, काफी एस्थेटिक और मिनिमल डिजाइन के साथ में आएगा और देखने में ये लैपटॉप बहुत ही प्रीमियम लगता है। इस लैपटॉप के लिड के टॉप कवर पर आपको victus की ब्रांडिंग मिल जाती है। victus की ये ब्रांडिंग इस लैपटॉप को और भी यूनिक बनाती है। इस लैपटॉप की लिड को आप सिंगल हैंड से ओपन कर सकते हो, क्योंकि गाइस ये एक गेमिंग लैपटॉप है और ज्यादातर गेमिंग लैपटॉप में वेट डिस्ट्रीब्यूशन अच्छा मिल जाता है, तो इस वजह से आप इस लैपटॉप की लिड को सिंगल हैंड से आसानी से ओपन कर सकते हो एंड ये वाला फीचर आपको बहुत पसंद आएगा। इस लैपटॉप की डिस्प्ले की बेजल्स भी बहुत ही कम रहेगी एंड इसी वजह से ये लैपटॉप मॉडर्न लुक ऑफर करता है। बॉटम पैनल पर आपको दो एयर इनटेक के लिए वेंट मिल जाते हैं और हिंज के पास में आपको एक बड़ी सी एयर एग्जॉस्ट ग्रिल मिल जाती है। इस लैपटॉप का थर्मल मैनेजमेंट बहुत ही अच्छा है। इस लैपटॉप में आपको टोटल दो कूलिंग फैन मिल जाते हैं एंड इस वजह से ये लैपटॉप ज्यादा हीट नहीं होगा। और इस लैपटॉप के कूलिंग फैंस की स्पीड को आप ओमेन गेमिंग हब से कंट्रोल कर सकते हो। और इस लैपटॉप की बिल्ड क्वालिटी बहुत ही सॉलिड मिलेगी आपको। इस लैपटॉप में आपको एल्यूमिनियम एक्सटीरियर शेल का ऑप्शन मिल जाएगा, मतलब कि ये लैपटॉप मेटल में बिल्ड नहीं है। इस लैपटॉप में आपको ओनली एल्यूमिनियम की लेयर मिलेगी, बट बिल्ड क्वालिटी में आपको कोई भी कॉम्प्रोमाइज नहीं करना पड़ेगा। इस लैपटॉप का कीबोर्ड फ्लेक्स और टॉप कवर फ्लेक्स बहुत ही मिनिमल है, इसी से आप अंदाजा लगा सकते हो कि इस लैपटॉप की बिल्ड क्वालिटी कैसी रहेगी। पोर्ट्स की बात करें तो इस लैपटॉप के राइट साइड में आपको एक पावर इन पोर्ट का ऑप्शन मिल जाता है, R J forty five LAN का ऑप्शन मिल जाएगा, H D M I port मिल जाता है, एक U S B type A का पोर्ट मिल जाएगा, एक U S B type C port मिल जाता है, three point five M M का हेडफोन माइक्रोफोन कॉम्बो एक मिल जाता है और multi format S D card reader slot भी मिल जाता है। वहीं पर इस लैपटॉप के लेफ्ट साइड में आपको दो यू एस बी टाइप ए के पोर्ट मिल जाते हैं। तो इस लैपटॉप में आपको सभी जरूरी पोर्ट्स के ऑप्शन मिल जाएंगे। और इस लैपटॉप के टाइप सी पोर्ट से आप डिस्प्ले आउटपुट निकाल सकते हो, अपने डिवाइसेस वगैरह को चार्ज कर सकते हो और हाई स्पीड से डेटा भी ट्रांसफर कर सकते हो। अब इस लैपटॉप के कीबोर्ड की बात करें तो इसमें आपको फुल साइज कीबोर्ड का ऑप्शन मिल जाता है, चिकलेट कीबोर्ड रहेगा एंड जो की ट्रेवल है वो भी काफी अच्छा है। इसमें आपको बैकलिट कीबोर्ड का भी ऑप्शन मिल जाता है और ये ओनली सिंगल लेवल के साथ में आता है। और पर्सनली मुझे इस लैपटॉप का कीबोर्ड बहुत ही पसंद आया। इस लैपटॉप की टच पैड की साइज भी बहुत ही अच्छी है, काफी क्विकली से वर्क करता है एंड ये रेस्पॉन्सिव टच पैड है। इसी के साथ में ये विंडोज इलेवन के सभी जेस्चर्स को सपोर्ट करता है और बिलीव मी गाइज, इस लैपटॉप के टच पैड की क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। पाम रेस्ट पर आपको victus की ब्रांडिंग मिल जाती है। इसी के साथ में एचपी सपोर्ट का एक स्टिकर मिल जाएगा। अगर आपके लैपटॉप में कुछ भी प्रॉब्लम आती है तो यहाँ से आप कनेक्ट कर सकते हो। पाम रेस्ट के लेफ्ट साइड में आपको माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस दो हज़ार इक्कीस का स्टिकर मिल जाता है, ए एम डी के सी पी यू का लोगो मिल जाता है, ग्राफिक्स का लोगो मिल जाता है एंड बी एन ओ की ब्रांडिंग मिल जाती है। तो ओवरऑल इस लैपटॉप के टच पैड की क्वालिटी एंड कीबोर्ड की क्वालिटी बहुत ही औसम रहेगी, ये आपको डिसअपॉइंट नहीं करेंगे। अब चलिए देखते हैं इस लैपटॉप का बूट टाइम कितना है।
ये laptop ten to fifteen second में बूट हो जाता है। एचपी का ये लैपटॉप बहुत ही फास्ट है एंड काफी क्विकली से रेस्पॉन्स करता है। डिस्प्ले की बात करें तो इस लैपटॉप में आपको सोलह पॉइंट एक इंच की I P S panel की डिस्प्ले मिल जाती है और ये फुल एच डी रेजोल्यूशन के साथ में आती है। यहाँ पर आपको एंटी ग्लेयर कोटिंग मिल जाती है, दो सौ पचास निट्स और पैंतालीस परसेंट का एन टी एस सी सपोर्ट मिल जाता है। अगर आपको बड़ी स्क्रीन साइज वाला लैपटॉप बाय करना है तो भाई ये लैपटॉप आपके लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन हो सकता है। और इस लैपटॉप में ओनली एक ही कमी है, अगर यहाँ पर डिस्प्ले का रिफ्रेश रेट एक सौ बीस या एक सौ चौवालीस होता तो ये बहुत ही अच्छा होता, बट यहाँ पर एचपी ने ओनली साठ हर्ट्ज का पैनल दिया है, जो कि बहुत बुरी बात है। तो एचपी वालों इसके बारे में आपको ध्यान देना पड़ेगा। अब ऑडियो क्वालिटी की बात करें तो इस लैपटॉप में आपको बी एंड ओ के ड्यूल स्पीकर मिल जाते हैं
और इसमें आपको डाउन फायरिंग स्पीकर वेंट्स मिलेंगे।
एंड इनकी क्वालिटी आप खुद सुन सकते हो।
Yeah, I got the juice like a snow cone. Ice in my veins and a cold flow. I'm getting cash overseas by the boatload. You wanna ride my wave? That's a no-go. Shake it, shake it. Senoritas going loco.
इस लैपटॉप में आपको एचपी ऑडियो बूस्ट का भी ऑप्शन मिल जाता है, तो इसकी हेल्प से आप इस लैपटॉप की ऑडियो क्वालिटी को और भी इनहेंस कर सकते हो एंड इसकी ऑडियो क्वालिटी बहुत ही इंप्रेसिव है, आपको भी पसंद आएगी।
विक्टस के इस लैपटॉप में आपको एच डी वेबकैम मिलेगा और इसके साथ में आपको ड्यूल इंटीग्रेटेड माइक के भी ऑप्शन मिल जाते हैं। इनकी क्वालिटी ठीक ठाक रहने वाली है।
देखो ये ऑडियो और वीडियो इस लैपटॉप के वेबकैम और माइक से शूट हो रहा है, तो यहाँ पर आप खुद जज कर सकते हो कि इसकी क्वालिटी कैसी रहेगी। अब चलिए इस लैपटॉप के कुछ बेंचमार्क चेकआउट कर लेते हैं। सिनेबेंच are twenty three के मल्टी कोर में ये लैपटॉप नाइनटी टू हंड्रेड थर्टीन का स्कोर गेन करता है और सिंगल कोर में ये लैपटॉप थर्टीन हंड्रेड सेवेंटी सिक्स का स्कोर गेन करता है। और इस सीपीयू का कंपैरिजन अगर आप इंटेल के बारह चार सौ पचास एच सीपीयू से करते हो तो यहाँ पर आपको कोई भी डिफरेंस नजर नहीं आएगा। ये सीपीयू इंटेल के आई फाइव बारह चार सौ पचास एच के इक्वल परफॉर्म करता है। तो अभी भी आप ए एम डी के Ryzen five fifty six hundred H को कंसिडर कर सकते हो। गीकबेंच फाइव के सिंगल कोर स्कोर में ये फोर्टीन हंड्रेड फोर का स्कोर गेन करता है और मल्टी कोर में ये फिफ्टी सेवन हंड्रेड एटी एट का स्कोर गेन करता है। इसी के साथ में गीकबेंच फाइव का ओपन सी एल स्कोर में ये thirty nine thousand eight hundred ninety six का स्कोर गेन करता है। ये इस लैपटॉप के जी पी यू का स्कोर है। और भाई मैंने इस लैपटॉप का एस एस डी का रीड राइट टेस्ट भी किया है, आप स्क्रीन पर देख सकते हो। मैंने बार बार एस एस डी की रीड राइट स्पीड चेक की है, सेम यही स्पीड ऑफर हो रही थी, बट ये रीड राइट स्पीड भी बहुत ही अच्छी है, इससे आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। गेमिंग लैपटॉप हो और गेम्स का टेस्ट ना हो, ऐसा हो ही नहीं सकता। मैंने इस लैपटॉप पे G T A five run किया है। ये normal ten eighty P resolution पे नाइंटी से लेके हंड्रेड एफ पी एस offer कर रहा था, बट अगर आप टेन एटी पी रेजोल्यूशन की हाई प्रीसेट पे खेलते हो तो भाई यहाँ पर आपको ओनली फिफ्टी से लेके सिक्सटी एफ पी एस ही मिलने वाले हैं, जो कि ठीक ठाक है, कम नहीं है किसी भी मायने में। और वॉच डॉग टू भी रन किया है मैंने टेन एटी पी रेजोल्यूशन की हाई सेटिंग्स पे, यहाँ पर मुझे चालीस से पचास एफ पी एस मिल रहे थे। और ये Watch Dog two G T A five से हेवी ग्राफिक्स डिमांडिंग गेम है और ये लैपटॉप इजीली इस गेम को हैंडल कर लेता है, कोई भी लैग नहीं मिलेगा और आपको क्या ही चाहिए। और मैंने इस लैपटॉप पे फोर्टनाइट गेम भी रन किया है, इस गेम में चालीस से पचास एफ पी एस मिल रहे थे, जो कि ठीक ठाक है। मतलब कि आप इस लैपटॉप पे
ई स्पोर्ट टाइटल्स आसानी से खेल सकते हो। ये लैपटॉप बजट बायर्स को टारगेट करता है। अगर आपको हाई गेमिंग करनी है तो आप इसके हायर वेरिएंट्स की तरफ जा सकते हो। इस लैपटॉप में आपको कुछ फ्री का माल भी मिल जाएगा। इसमें आपको एम एस ऑफिस फ्री मिलने वाला है। ये एक गेमिंग लैपटॉप है और आपको एम एस ऑफिस फ्री मिल जाए, इससे अच्छा और क्या ही हो सकता है। इसी के साथ में विंडोज इलेवन तो फ्री मिलेगा ही। और इस लैपटॉप में आपको ओमेन गेमिंग हब सॉफ्टवेयर भी मिल जाता है। इसकी हेल्प से आप अपने इस लैपटॉप को मैनेज कर सकते हो। इस लैपटॉप की परफॉर्मेंस को आप ऑप्टिमाइज कर सकते हो। इसमें आपको तीन परफॉर्मेंस प्रीसेट मिल जाते हैं, इको, क्विट और डिफॉल्ट। और इस लैपटॉप की फैन स्पीड को भी मैनेज कर सकते हो। जैसे कि अगर आपका लैपटॉप ज्यादा हीट हो रहा है तो इसकी फैन स्पीड को आप मैक्स पे कर दो, ये लैपटॉप अपने आप कूल हो जाएगा। एंड ये वाला फीचर आपको डेफिनेटली पसंद आने वाला है। अब बैटरी बैकअप की बात करें तो ये एक गेमिंग लैपटॉप होने के बावजूद इसमें आपको ठीक ठाक बैकअप मिल जाता है। अगर आप इस लैपटॉप को नॉर्मल मोड पर यूज करते हो, लाइक आपको ऑफिस का काम करना है या फिर स्टडी पर्पज या नॉर्मल ब्राउजिंग करनी है, तो यहाँ पर आपको पांच से छह घंटे का बैटरी बैकअप मिल जाएगा, क्योंकि इसमें आपको four cell seventy watt hour की बैटरी मिल जाती है। और इस लैपटॉप की बैटरी को चार्ज करने के लिए आपको दो सौ वाट का अडेप्टर मिल जाता है। इसमें आपको एचपी फास्ट चार्ज का भी ऑप्शन मिल जाएगा। बट अगर आप इस लैपटॉप पे हैवी सॉफ्टवेयर रन करते हो, लाइक ऑटोकैड वगैरह या फिर आप आफ्टर इफेक्ट्स वगैरह रन करते हो, प्रीमियर प्रो जैसे सॉफ्टवेयर रन करते हो, तो ये लैपटॉप आपको दो से तीन घंटे का ही बैकअप ऑफर करेगा। तो ओवरऑल बैटरी बैकअप इस लैपटॉप का बहुत ही अच्छा रहेगा, इसको लेकर आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। और देखो, मैंने इस लैपटॉप पे प्रीमियर प्रो रन किया था। मेरा पिछला जो वीडियो है लैपटॉप बाइंग गाइड, उसका पूरा प्रोजेक्ट मैंने यहाँ पे इंपोर्ट किया था और ये एक्सटर्नल एस एस डी में स्टोर था। तो आप इस लैपटॉप पे क्रिएटिविटी वाले टास्क भी इजीली रन कर सकते हो। लाइक अगर आपको वीडियो एडिटिंग करनी है, फोटोशॉप वगैरह रन करना है, हल्के फुल्के ग्राफिक्स वाले काम करना चाहते हो, आफ्टर इफेक्ट्स रन करना चाहते हो और आपका बजट भी कम है और परफॉर्मेंस के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहते हो, तो भाई one of the best option रहेगा एचपी का ये लैपटॉप। प्राइस की बात करें तो ये लैपटॉप फिफ्टी से लेके फिफ्टी फाइव थाउजेंड के बजट में आपको मिल जाएगा। इस लैपटॉप की प्राइस ऊपर नीचे होती रहती है और आप इस लैपटॉप की करंट प्राइस भी चेकआउट कर सकते हो। मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दी है, आप जाकर जरूर से चेकआउट करना। तो ये था H P Victus sixteen E zero one sixty two A X का रिव्यू। बाकी कमेंट करके बताओ कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दो और अपने दोस्तों के साथ में भी शेयर कर सकते हो और इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हो और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना अपकमिंग अनबॉक्सिंग वीडियोस के लिए। तो मिलते हैं आपको एक और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।